Hello students, I am Aarti और मैं आप सबका welcome करती हूँ arti education world में। My dear students, today in this video हम डिस्कस करने वाले हैं आपकी class 7 की इंग्लिश की worksheet, worksheet नंबर 31, जिसकी डेट है 27 ऑफ जनवरी 2021। My dear students, आपको नेम ऑफ द स्टूडेंट में अपना नाम लिखना है, name of the class teacher में लिखना है अपने क्लास टीचर का नाम। और अगर आपको बोला गया है कि अपने सब्जेक्ट टीचर का नाम लिखिए, क्योंकि आपकी सब्जेक्ट की वर्कशीट है, तो ये है आपकी इंग्लिश की वर्कशीट, तो लिख देंगे इंग्लिश टीचर का नाम, राइट। चलिए देखिए, आज भी बड़ी प्यारी सी वर्कशीट है, बहुत ही सुंदर सुंदर सी फिगर बनी हुई है। अब उसे ही हमें करना है। तो बच्चों, हमने पिछली वर्कशीट में क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था किसके बारे में? वर्ब्स के बारे में। और हमने ये जाना था जो भी हमारे एक्शन वर्ड्स, यानी कि जो भी हमारे काम होते हैं उनको हम वर्ब कहते हैं। चाहे वो सोना हो, चाहे वो खाना हो, चाहे वो पीना हो, चाहे वो जागना हो, चाहे वो गाली देना हो, चाहे वो पीटना हो, चाहे वो बड़ाई करना हो, कुछ भी हो। तो इंग्लिश में इन शब्दों को हम गो, कम, वेक, इन सब शब्दों से जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। जो आपका टास्क ए है, एक काम आया है आपके करने को, वो क्या करना है? रीड द फॉलोइंग सेंटेंसेस। आपको इन सेंटेंसेस को पढ़ना है, अंडरलाइन करना है अपने एक्शन वर्ड्स को, जो भी उसमें काम हो रहा है। तो बच्चों, मैंने आपको बताया था जो वर्ब है कभी फर्स्ट फॉर्म आती है, कभी सेकंड आती है, कभी थर्ड फॉर्म आती है, है ना, उसमें चेंजेस आते हैं, क्योंकि सारा गेम जो होता है आपके सेंटेंसेस में वर्ब का ही होता है। वर्ब चेंज तो हमारा टेंस की फॉर्म चेंज हो जाती है। तो चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं। ये देखिए कैट, तो क्या कर रही है? The cat runs and waves wags its tail. जो बिल्ली है वो दौड़ रही है और अपनी पूंछ हिला रही है। तो दो काम कर रही है इसमें बिल्ली, एक क्या कर रही है? रन्स, दौड़ती है और अपनी पूंछ हिलाती है। तो आपका ये आप रन के नीचे अंडरलाइन कर देंगे, क्योंकि हमें वर्ब के नीचे क्या करना है? अंडरलाइन करना है। तो आप कैसे अंडरलाइन कर देंगे? रन्स के नीचे अंडरलाइन हो गया और वेजेस के नीचे हो गया। अब ये लड़का है, अब ये क्या कर रहा है? अपनी बॉल को किक कर रहा है, है ना। तो ही किक्स द बॉल, तो क्या कर रहा है? किक कर रहा है, यानी कि उसमें अपनी किक कर रहा है, उसको मार रहा है। तो इसको क्या कर देंगे? किक्स। किक्स क्या है? हमारा काम है, है ना। किक क्या करना है? मारना काम, दौड़ना काम, पूंछ हिलाना ये भी काम। पूजा डांसेस वेरी ग्रेसफुली, जो ये पूजा है, ये जो लड़की दिख रही है आपको सुंदर सी, पूजा डांसेस वेरी केयरफुली। तो बताइए, पूजा बड़ा अच्छे से नाचती है। क्या करती है पूजा बताओ? डांस, है ना। पूजा बड़े अच्छे से बहुत ग्रेसफुली डांस करती है। तो इसमें डांस के नीचे अंडरलाइन कर देंगे। ही एट्स फ्रूट डेली, वो रोज Eats, sorry, he eats fruit daily. वो रोज फल खाता है। क्या करता है रोज? ईट्स। तो ये इसका काम क्या है? खाना, फल खाना उसका काम है। तो इसमें हम ईट्स को अंडरलाइन कर देंगे। ठीक है, समझ आया आप सबको कैसे करना है? अब ये तो हो गया हमारा काम। अब देखो ये क्या बता रहे हैं आपको, ये बता रहे हैं a verb is a word that tells about an action और स्टेट। एक वर्ब वो शब्द होता है जो हमें कोई काम बताता है या फिर किस अवस्था में है हम, वो चीज़ जो बताता है, हम क्या कर रहे हैं, किस अवस्था में है, क्या हमारा एक्शन है, ये सब हमारी वर्ब बताती है, उसे हम वर्ब कहते हैं। अब देखो बच्चों हमें क्या करना है यहाँ पे। अब हमने टास्क ए तो कर लिया था, अब टास्क बी, जो बी काम है वो क्या करना है, fill in the blanks with suitable verbs given in the box. अब हमें खाली स्थानों को भरना है, जो सही वर्ब है इनमें चुन के लिख देनी है। तो चलिए देर किस बात की है, let's start to solve this question. The birds have been dash since morning. तो सुबह से जो पक्षी हैं वो क्या कर रहे हैं, तो बताओ पक्षी क्या करते हैं। तो इसमें ये नंबर वन आपका चिर्पिंग हो जाएगा, है ना, चहचहा रहे हैं। तो चहचहाने को क्या बोलते हैं, जो चिड़ियों की आवाज़ होती है चिरप चिरप चिरप, तो ये क्या है, chirping, C H R I P I N G. तो आपका पहले वाले में क्या हो जाएगा my dear students, पहले वाले में चिर्पिंग आ गया। The mother was dash rai rice. जो मदर हैं जो चावल क्या कर रही हैं, कुक कर रही हैं, चावल बना रही हैं। तो दूसरा वाला जो आपका है ये वाला है, ठीक है, ये आपका दूसरा वाला कौन सा है, कुकिंग। तो आप दूसरे वाले में क्या भर देंगे बच्चों, C double O K I N G, cooking, है ना। दूसरा हो गया आपका कुकिंग। तीसरा है I dash a letter to my uncle last night. मैं एक पत्र अपने चाचा को पिछली रात क्या करा, लिखा। मैंने एक पत्र अपने चाचा को पिछली रात लिखा। तो बताओ इसका क्या आएगा मेरे बच्चों, इसमें हम भर देंगे रोट, है ना। मैंने लिखा, सेकंड फॉर्म आएगी, जब हम पास में कोई काम होता है तो हम उसको क्या करते हैं, उसको हम सेकंड फॉर्म यूज़ करते हैं। राइट की सेकंड फॉर्म क्या होती है, रोट। तो आप यहाँ पे लिख देंगे W R O T E, है ना। I wrote a letter to my uncle last night. ये हो गया आपका तीसरा। Fourth, Kuldeep dash in pain we when he got an injury. जब इंजरी हुई, जब चोट लगी, जब घायल हुआ कुलदीप, तो उसको बड़ा दर्द था, है ना। ही क्या करा उसने, दर्द में चिल्लाया, दर्द में रोया, तो उसको क्या बोलते हैं हम, उसको बोलते हैं क्राई, है ना। तो ही कुलदीप क्राइड, क्योंकि पहली बात बता रहे हैं तो इसमें ये आ जाएगा number four, cried, C R I E D, cried. ये आपके, आपका आ गया फोर्थ में।
फिफ्थ सेंटेंस देखो क्या कह रहा है। फिफ्थ सेंटेंस बोल रहा है the cyclone dash many trees. Cyclone ने बहुत सारे पेड़ों को मतलब उनकी जड़ उखाड़ के फेंक दी, उनको उखाड़ दिया। तो रूट होती है जड़ और अपरूटेड होता है उन्हें उखाड़ के फेंक देना। तो ये आपका कौन सा आ जाएगा? ये आपका नंबर पाँच आ जाएगा। ये कौन सा है? नंबर पाँच। तो आप इसमें क्या लिख देंगे? नंबर फाइव में अपरूटेड। तो ये जो है आपका, इसमें आप लिखेंगे U P up R double O T E T, या इसमें आ जाएगा आपका अपरूटेड। अब लास्ट वाला, he likes to dash bread and butter in breakfast. उसे ब्रेकफास्ट में ब्रेड और बटर खाना पसंद है। तो बताओ क्या आएगा? क्योंकि इसमें एक ही बचा है और खाना है, तो खाने को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ईट बोलते हैं। तो इसमें भर देंगे लास्ट वाले में ई ए टी, है ना। इसमें लास्ट वाले में आप ई ए टी भर देंगे और हो गया हमारा टास्क भी, भी कंप्लीट। अभी वर्कशीट पूरी नहीं हुई, अभी तो हमें टास्क सी भी करना है, लेकिन वो भी बहुत सिंपल है, हम आसानी से कर लेंगे। देखिए क्या है, read the following groups of words carefully. अब हमें ध्यान से पढ़ना है, उनके जो ग्रुप हैं, वो जो वर्ड हैं उनको ध्यान से पढ़ना है। हर एक ग्रुप में एक वर्ड एक एक्शन है। One word in each group is an action. हर एक वर्ड जो ग्रुप है, एक ग्रुप ये है, एक ग्रुप ये है, एक ग्रुप ये है, एक ग्रुप ये है और एक ही ग्रुप ये है। तो हर एक ग्रुप में एक काम है। अब बताओ वो काम क्या है। यट, यट का मतलब होता है तो, कट का मतलब होता है काटना, बट का मतलब है लेकिन, लेकिन और हट का मतलब होता है झोपड़ी। तो बताओ इसमें से काम कौन सा है? तो है नहीं, लेकिन है नहीं, हट है, झोपड़ी नहीं, वो भी नाउन है। तो क्या हो गया? काटना। तो इसमें कौन सा नाउन है प्यारे बच्चों? इसमें है आपका कट, है ना। और तो आपको कट को सर्कल नहीं करना, क्या करना है? अंडरलाइन। तो हम कट को अंडरलाइन कर देंगे, ठीक है। अब दूसरे में देखो क्या है, आप ध्यान से सोचना और बताना। फ्लाई यानी कि उड़ना, स्काई आकाश, ड्राई सूखना, सूखा हुआ, और हाई ऊंचा, है ना। तो बताओ क्या है? तो इसमें क्या हो गया? फ्लाई उड़ना। तो हम फ्लाई को, क्योंकि एक काम है उड़ने का पक्षियों का, तो इसको क्या करेंगे? ये एक्शन है तो इसलिए फ्लाई को अंडरलाइन कर देंगे, राइट। चलिए अब तीसरे पे चलते हैं। Sparrow queen forest swim. Sparrow क्या होती है? गोरैया होती है, तो ये तो नाउन नहीं, ये तो सॉरी वर्ब नहीं है, ये तो नाउन है। क्वीन ये भी एक नाउन है, फॉरेस्ट ये भी एक नाउन है, और स्विम यानी कि तैरना, ये तो एक काम है, है ना। तो स्विमर का यही तो काम करते हैं तैरने का, तो इसको हम, ये हमारा हो गया एक्शन वर्ड, तो इसको हम अंडरलाइन कर दिया। अब अगला sentence, breathe body slime fat. Breathe होता है सांस लेना, बॉडी होती है शरीर, स्लाइम भी एक वर्ब नहीं होती, एक्शन वर्ड नहीं है। फैट भी मोटा होता है। तो ब्रीथ क्या है? सांस लेना। हम सांस लेते हैं, हम सांस छोड़ते हैं, ये काम सब लोग करते रहते हैं। तो ब्रीथ भी हमारा एक्शन है, है ना। हम चाहे कुछ भी ना करें लेकिन ब्रीदिंग करते रहते हैं। अच्छा, पांचवा देखो, पावर शक्ति, ड्राइव होता है कार, बस या कुछ भी चलाना, बाउल होता है कटोरा, और बास्केट होती है आपकी टोकरी। तो ये शक्ति क्या है? ये भी आपका एक्शन वर्ड नहीं है, कटोरा भी नहीं है और आपकी टोकरी भी नहीं है। तो क्या हो गया? गाड़ी चलाना या फिर कुछ भी आपको क्या करना, वो करना, कुछ भी गाड़ी चलाना, स्कूटर चलाना, स्कूटी चलाना, कुछ भी जो चल, ड्राइव करते हैं हम, चलाते हैं, वो क्या होता है? ड्राइव। तो इसमें हमारा ड्राइव हो गया। पहले में कट, दूसरे में फ्लाई, तीसरे में स्विम, फोर्थ में ब्रीथ और फिफ्थ में हो गया ड्राइव। ठीक है, चलिए अब देखो एक और है, एक और है आसान सा। अब fill in the blanks with the action words verb which you can do. अब आपको जो भी आप कर सकते हैं वो आपको एक्शन वर्ड्स करने हैं। ठीक है बच्चों, तो आपको कौन से एक्शन वर्ड्स करने हैं देखो, आप जो भी कर सकते हो वो भर दो यहाँ पे। तो आप कुछ भी लिख दो, ईट लिख दो, खाना लिख दो, है ना, ई ए टी ईट, सोना लिख दो, S double E P sleep, जागना लिख दो, ए डब्ल्यू ए के अवेक, जाना लिख दो, जी ओ गो, कुक लिख दो, खाना बनाना, C double O K cook, है ना। और क्या लिख सकते हो, वॉक लिख दो, घूमना, है ना, W A L K walk. अरे बात करना भी लिख दो, T A L K talk, जो तुम बहुत ज़्यादा करते हो, है ना। और क्या करते हो तुम, और भी बहुत सारी चीज़ होती हैं। और क्या होता है, जैसे पीटना, एक दूसरे को पीटते हो लेकिन बहुत गंदी बात है, वो लिख दो, है ना। किसी चीज़ को जैसे फल को, सब्जी को काटते हो, कट लिख सकते हो, सी यू टी कट, है ना। और क्या लिख सकते हो बताओ, जल्दी जल्दी बोलो, है ना। अब हो गया आपका ड्रिंक, पानी पीते रहते हो तो आप ड्रिंक लिख दो। और भी बहुत सारी वर्ब होती हैं बच्चों, कुछ भी लिख सकते हो आप। जैसे कि और मैं आपको बता देती हूँ, आप जितनी लिखना चाहें उतनी लिख लो। जैसे कि मैं ये इसका डी का ही आंसर लिख रही हूँ, आर ई ए डी होता है रीड, लिखना, डब्ल्यू आर आई टी होता है राइट, है ना, ये सॉरी रीड पढ़ना और राइट लिखना, है ना। और, और क्या होता है बताओ, हम्म, ऐसे ही बहुत सारी वर्ब होती हैं, जैसे स्विम हो गया आपका, फ्लाई हो गया, है ना, होप हो गया, तो आप कुछ भी लिख सकते हो। ये मैंने कुछ लिखी है, आप इसमें से हेल्प लेके लिख लेना। तो बच्चों ये थी आज की आपकी इंटरेस्टिंग सी वर्कशीट, बढ़िया सी वर्कशीट। अगर आपको नहीं समझ आई तो दोबारा देख लेना वीडियो को, लेकिन आपको ग्रामर को अच्छे से पढ़ते हुए चलना है, जिससे आपको अगली क्लास में जब स्कूल खुले कोई परेशानी ना आए। तो बच्चे पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और क्या करिए, अपना काम ज़रूर पूरा करते रहिए और वर्कशीट को जो ग्रामर है उनको अच्छे से समझते रहिए।
और हाँ, एक बात बहुत ज़रूरी जो आपको करनी है, लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब, है ना, ये ज़रूर आपको करना है my dear students. Thank you students.